नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं सौरभ शर्मा आपके साथ और आप देख रहे हैं ये G20 पर IndiaTV की मेगा कवरेज। और आप सामने लिखा देख रहे थे अभी विश्व गुरु। जी हां, इस वक्त पूरी दुनिया की निगाहें भारत पर ही हैं। हर बड़े मुल्क का नेता दुनिया का इस वक्त हिंदुस्तान में है, दिल्ली में है, नहीं तो दिल्ली पहुंचने वाला है। अभी आपने ऋषि सुनक को सुना जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने किन लफ्जों में जो है अपनी खुशी जाहिर की, भारत आकर उन्हें कैसा लग रहा है। अभी हम डिटेल में आपको बयान फिर सुनाएंगे, फिर उस पर बात भी करेंगे। और अब से थोड़ी देर के बाद अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन यहां पर पहुंचने वाले हैं, तो चाहे अमेरिका के राष्ट्रपति हों, यूके के प्रधानमंत्री हों, फ्रांस के, जर्मनी के राष्ट्राध्यक्ष हों, चीन के प्रधानमंत्री हों, तुर्की के राष्ट्रपति हों, सब लोग इस वक्त दिल्ली में हैं। और आपको बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपति जब भारत पहुंचेंगे उसके बाद आज ही उनकी द्विपक्षीय वार्ता भारत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ जो है वो उनके आवास पर होनी है। खास तौर पर ऋषि सुनक की कुछ बातें जो अभी उन्होंने अपने इंटरव्यू में डिटेल में बताई, उन्होंने कहा कि ये बड़ा महत्वपूर्ण वक्त है जब ये G20 का समिट हो रहा है और दुनिया के बड़े पेचीदा विषयों पर इस G20 के समिट में राष्ट्राध्यक्षों के बीच बातचीत के अंदर समाधान निकालने की कोशिश की जा रही है और भारत की उसमें एक बहुत प्रमुख भूमिका है। आप जानते हैं रूस यूक्रेन का युद्ध हो या कोविड काल के बाद से दुनिया भर की अर्थव्यवस्थाओं पर जो दबाव पड़ा है, उन परिस्थितियों के अंदर भारत को G20 की अध्यक्षता मिली थी। और भारत की कोशिश पूरी तरीके से यह है कि दुनिया के अंदर चाहे फूड सिक्योरिटी का मसला हो, एनर्जी सिक्योरिटी का मसला हो, मल्टीलैटरल फोरम्स पर खास करके यूएन की जो मेंबरशिप्स हैं सिक्योरिटी काउंसिल की, उसमें पूरे, पूरी दुनिया का प्रतिनिधित्व बेहतर बनाने की बात हो, जहां भारत को जगह मिलनी चाहिए, ये तमाम मुद्दे हैं और देने के लिए भारत के पास बहुत कुछ है। भारत कह रहा है कि हमने जो डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया, जिसकी तारीफ इस वक्त यूएन कर रहा है, वर्ल्ड, वर्ल्ड बैंक कर रहा है, वो हम पूरे विश्व को देना चाहते हैं कि भारत ने कैसे करोड़ों लोगों को टेक्नोलॉजी की मदद से गरीबी से बाहर निकाला है, हम उन तक कैसे पहुंचे हैं, ये एक मिसाल है, इसको दुनिया मानती भी है। ऋषि सुनक की बात आपको पहले सुनवाते हैं। वो पहुंचे थोड़ी देर पहले भारत और सब जानते हैं ऋषि सुनक जो है एक किस्म, एक मायने में भारत के दामाद भी हैं, ये बात वो खुद भी कह रहे हैं और कह रहे हैं मुझे बड़ा अच्छा लगता है यहाँ आकर के, मैंने बेंगलोर में शादी की है, मेरी पत्नी बेंगलोर से हैं और मैंने दिल्ली में बहुत समय व्यतीत किया है और शाम को अगर मौका मिला तो मैं दिल्ली में अपने पसंदीदा रेस्टोरेंट में भी जाना चाहूंगा, ये भी वो कह रहे हैं। सुनिए ऋषि सुनक की बात।
To you. You talked about your roots in India. People also talk, there is much talk about your roots. You are connected to Hinduism and you wear these, you know, rollies in your hands. Tell us something about it.
Yeah, so I, I'm, I'm, I'm a proud Hindu, and that's how I was raised. That's how I am. Um, hopefully I can, uh, visit a mandir while I'm here for the next couple of days. And yes, we've just had Raksha Bandhan, so from my sister and my cousins, I have all my Rakhis, and you know, as I, we, I didn't have time to celebrate Janmashtami properly um, the other day, but hopefully, as I said, I can make up for that if we visit a mandir this time. But it's, it's something that is important to me. I think faith is something that helps everybody who has faith in their lives, particularly when you have these stressful jobs like I do. Having faith to give you resilience, to give you strength is important, and it provides an outlook on life which I find particularly valuable.
Thank you, Prime Minister.
तो वो कह रहे हैं कि आ, मैं अपने धर्म में बड़ा बड़ी आस्था रखता हूं। उन्होंने कहा प्राउड हिंदू हूं, गौरव महसूस करता हूं हिंदू होने में, और ये आपकी बड़ी मदद करता है, खासतौर पर अगर मेरे जैसा काम किसी के पास हो। वो कह रहे हैं अगर इतना स्ट्रेसफुल जॉब किसी के पास हो, आप किसी देश के प्रधानमंत्री हैं, वो भी ब्रिटेन जैसे बड़े मुल्क के, तो आस्था होना, श्रद्धा होना ईश्वर में, उसमें उससे बड़ा संबल मिलता है। और उन्होंने कहा देखिए मैं राखी, अभी राखी का त्यौहार मना करके आया हूँ, मेरी बहनों ने मुझे राखी बांधी है। जन्माष्टमी की बात उन्होंने की जो कल गुजरी है कि मैं जन्माष्टमी ठीक से नहीं मना पाया। ओम जी उपाध्याय स्टूडियो में हमारे साथ हैं, जफर सरेशवाला साहब हमारे साथ हैं, हमारे पॉलिटिकल एडिटर देवेंद्र पराशर जुड़े हुए हैं और सुधांशु त्रिवेदी जी भारतीय जनता पार्टी की राज्यसभा सांसद जुड़ने वाले हैं किसी भी वक्त। ओम जी, लेकिन आपको कैसा लगा सुनकर के दुनिया का एक बड़ा नेता हिंदू होने पर गौरव महसूस करता है, और जैसे अंग्रेजी में कहते हैं ना, wearing my religion on my sleeve, कोई झिझक नहीं है कहने में।
ये गौरवान्वित होने वाला क्षण है कि यूके का के प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि मैं गर्वित हिंदू हूं। ये हमारे लिए गौरवान्वित होने की बात है, इसलिए भी क्योंकि देखिए धर्म इस देश की, इस समाज की धुरी रहा है हजारों वर्षों तक। हमारी जो जिस जिसके इर्द गिर्द पूरा ये समाज घूमता रहा है उसकी धुरी धर्म रहा है। हम उसको बहुत कई बार जब हम रिलीजन से उसकी उसको इक्वेट कर लेते हैं तो हमारी जो उसको संकुचित बनाने वाली स्थिति हो जाती है। ऐसा है, हम जब सनातन परंपरा की बात करते हैं तो वहां धार्यते इति धर्म, धर्म यानी जो धारण किया जाए वो धर्म है। जो पूरी आचार व्यवस्था थी, जो कोड ऑफ कंडक्ट था, जो डूज एंड डोंट्स की स्थिति थी, वो धर्म है। और इस रूप में जब ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बहुत गौरवान्वित होकर कह रहा है कि मैं सनातनी हूं, मैं हिंदू हूं, और वो आस्था, वो धर्म में मेरी जो, मेरा जो विश्वास है वो मुझे शक्ति देता है। यही शक्ति भारत की वास्तविक शक्ति रही है जिसके बल पर भारत दुनिया में विश्वगुरु रहा है, और मुझे लगता है कि फिर से हम उस रास्ते पर अग्रसर हैं।
और देखिए अब क्या कहें कि ब्रिटेन के प्रधान ब्रिटेन का प्रधानमंत्री भारत आकर कह रहा है मैं प्राउड हिंदू हूं, हिंदू होने पर मुझे गौरव है। और हमारे देश के अंदर होड़ लगी हुई है इस वक्त तो सनातन को, हिंदू को गाली देने में, और इसमें देखिए बड़े बड़े नेता जो हैं वो लाइन में लगे खड़े हुए हैं। बहरहाल ये दुनिया आपको कैसे देख रही है, आपकी ताकत को पहचान रही है, उसको स्वीकार कर रही है, उसका एक अपने आप में एक नमूना जरूर है। देवेंद्र, आप ऋषि सुनक तो खैर पहले भी इस बात को कहते रहे हैं कि मुझे हिंदू होने पर बड़ा गौरव महसूस होता है। भारत आए, भारत के साथ अपना कनेक्शन एक बार फिर याद किया, बताया कि मैं कैसे मूल में भारतीय ही हूं।
बिल्कुल सौरभ, और जैसा कि आपने कहा कि टाइमिंग देखिए इस बयान की कि ऐसे समय पे आ रहा है जब देश के अंदर जिस धर्म को ख़त्म करने की बात कही जा रही है, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ये बता रहे हैं कि किस प्रकार से उन्हें गर्व है और इससे उन्हें शक्ति मिलती है ताकि लोगों के लिए वो काम कर सकें। इसके अलावा सौरभ देखें तो ऋषि सुनक के बयान के बाकी जो दूसरी चीज़ें हैं, भारत के हितों के हिसाब से समझें तो कितना सटीक है वो। खालिस्तानी अतिवाद को मैं बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं कर सकता, इस शब्द का उन्होंने इस्तेमाल किया कि टॉलरेट नहीं करूंगा।
बिल्कुल।
दूसरी चीज़ कि रूस यूक्रेन वॉर में भारत की क्या पोजीशनिंग है, आप समझें कि पूरा यूरोप एक तरह से ये जनमानस चाहता रखा है कि भारत उसकी आलोचना करे, लेकिन ऋषि सुनक ने जो बयान दिया उसने ये कहा, उन्होंने ये कहा कि मैं इस पे कोई सलाह देने वाला नहीं।
हाँ।
तीसरी, इसका सीधा मतलब है कि जी ट्वेंटी की जो प्रेसिडेंसी है भारत जो कर रहा है, और जैसा कि सुनक ने कहा कि वो पूरी कोशिश करेंगे ये सफल हो और भारत कर भी रहा है, तो उस पर रूस यूक्रेन वॉर की छाया नहीं पड़ने जा रही, जैसा कि कोशिश कुछ लोग कर रहे थे कि उस पर छाया पड़ जाए।
आप जो कह रहे हो उसको ऐसे कह दें, वो जानते हैं भारत इस विषय पर भी जिस पर पूरी दुनिया बट गई है दबाव में नहीं आएगा।
बिल्कुल, और ऋषि सुनक का ये कहना अपने आप में बहुत खास है। जो बाइडेन पहले इस बात को कह चुके हैं, ऋषि सुनक भी आकर इस बात को कह रहे हैं, तो अपने आप में बताता है कि भारत की पोजीशन को कितना बेहतर तरीके से समझते हैं। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर कल बायलेटरल होनी है प्रधानमंत्री मोदी के साथ, कल चार देशों के साथ जो बायलेटरल होनी है उसमें से एक यूके भी है, और वहां पर उन्होंने ये बताया कि हालांकि उसमें कभी लंबा समय लगेगा, लेकिन ये बातचीत उस दिशा में आगे बढ़ रही है। तो कुल मिलाकर भारतीय हितों को पूरी तरह से प्रतिबिंबित करने वाला ऋषि सुनक का यह बयान और यह स्टैंड दिखा।
बिल्कुल, और देखिए जो भारत ने थीम रखी हुई है इस बार इस जी ट्वेंटी की, वसुधैव कुटुंबकम, ये पूरी दुनिया जो है वो एक परिवार है। ऋषि सुनक ने उस पर कहा कि मैं तो जीता जाता उदाहरण हूं उस बात का, मैं वो जीवित पुल हूं जो भारत की सभ्यता को यूके के साथ जोड़ता है, जहां पर तकरीबन 20 लोग भारतीय मूल के रहते हैं। जफर सरेशवाला साहब।
नहीं देखिए, एक बहुत और ये ख़ास तौर से ऋषि सुनक का ये कहना फेथ के बारे में जो उन्होंने कहा कि फेथ बहुत इंपॉर्टेंट है, और उन्होंने कहा कि बिल्कुल I am a proud Hindu, तो ये वो वो मुल्क में है कि जो सबसे इररिलीजियस मुल्क है, यानी यूरोप के अंदर बल्कि दुनिया में, यानी सबसे अगर मज़हब कहीं ख़त्म हो गया है तो वो इंग्लैंड में है।
बिल्कुल,
और वहाँ ये कहना कि फेथ जो है, और ये मेरा भी मानना है कि कोई भी फेथ हो आदमी के अंदर, यो जिसको आप श्रद्धा कहो या उसका जो एक ईमान कहो या जो भी, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो डूज एंड डोंट्स में बड़ा उसकी मदद करता है। तो और ये खुलकर कहना कि मैं हिंदू हूँ, तो ये उनकी बड़ी ईमानदारी की बात है। और आदमी जो है वो कहना ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि मैं जो हूँ वो मैं दुनिया को बताऊं कि भाई मैं मुसलमान हूँ और मैं हिंदुस्तानी हूँ। तो ऐसे उनका ये कहना कि मैं हिंदू हूँ, और उन्होंने रक्षाबंधन की बात की, उन्होंने जन्माष्टमी की बात की, और उससे कुछ दिन पहले वो हमारे गुजरात के जो मशहूर बापू हैं, जो
मुरारी बापू,
मुरारी मुरारी बापू,
मुरारी बापू साहब, उनकी उसमें गए थे और कहा कि मैं एक प्राइम मिनिस्टर बन के नहीं बल्कि मैं एक हिंदू बन के आया हूँ आपकी खिदमत में। तो मैं समझता हूँ कि ये एक इससे ऐसे लोगों से डर नहीं लगता फिर, यानी जो बिल्कुल क्लियर कट अपनी बात कहते हैं कि भाई मैं ये हूं और मैं ये मानता हूं। और जो बहुत इंपॉर्टेंट बात जो उन्होंने आखिर में कही फेथ की, ये एक बहुत बड़ा मैसेज है कि दुनिया में बहुत सारे लोग अब फेथ से दूर होते चले जा रहे हैं। तो फेथ कितना इंपॉर्टेंट है ये एक ब्रिटेन का प्राइम मिनिस्टर कहता है, ये बहुत ही बड़ी बात है।
बिल्कुल। देखिए, और जो बात अभी देवेंद्र ने जिसको अंडरलाइन किया वो आपको हम सुनाते हैं दोबारा कि उन्होंने खालिस्तान को लेकर के क्या कहा। हम सब जानते हैं यूके के अंदर बहुत सारे एंटी इंडिया खालिस्तान समर्थक हैं जो वक्त वक्त पर गतिविधियां करते रहते हैं, वो इरिटेंट्स हैं बेसिकली। लेकिन उस पर ऋषि सुनक कितने सख्त हैं, सुनिए।
Question. A lot of Indian community lives in your country there, and we have seen some ugly scenes of Khalistani protests, separatist protests. How do you secure Indian interests and there, because this, this is a big, huge issue between the two countries now.
Yeah. Yeah. Yeah, it's a, it's a really, it's, it's an, it's a really important question, and let me just say unequivocally that no form of extremism or violence like that is acceptable in the UK, and that's why we are working very closely with the Indian government to particularly tackle PKE, pro-Khalistan extremism.
We have seen some ugly scenes recently.
I don't think it's right. Our security minister recently was just in India talking to his counterparts. Uh, we have working groups together to share intelligence and information so that we can root out this kind of violent extremism. It's not right, and
और इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं भारतीय जनता पार्टी के लीडर, राज्यसभा के सांसद सुधांशु त्रिवेदी जी। सुधांशु जी, बहुत स्वागत है आपका IndiaTV पर। और देखिए, बड़ा आज का दिन बड़ा महत्वपूर्ण है, पूरी दुनिया के बड़े बड़े नेता इस वक्त दिल्ली के दिल्ली में मौजूद हैं या दिल्ली आने वाले हैं। और अभी ऋषि सुनक को हम सुन रहे थे, आप तो दो दिन से उन लोगों को जवाब दे रहे हैं जो कहते हैं सनातन को खत्म करना है, या ब्रिटेन का प्रधानमंत्री आकर के सबसे पहले यही कहता है कि मैं एक प्राउड हिंदू।
आ, देखिए, पहले तो ऋषि सुनक, अभी मैं आपका ही चैनल देख रहा था इससे पहले, ये थोड़ा इको कर रहा है, इसको ठीक करवा दीजिए।
जी।
देखिए, ऋषि सुनक ने आकर क्या कहा कि मुझे यहां आकर बहुत अच्छा लग रहा है। एक दौर था सौरभ जी, हम लोग बचपन में सुनते थे कि फॉरेन रिटर्न होना एक उपलब्धि होती और इंग्लैंड जाना इतनी बड़ी उपलब्धि मानी जाती थी कि आप सोचिए वो पुराना गाना कि जैसे मैं लगता जैसे गोरा कोई लंदन का, विलायती होना, विलायती लाल, विलायती राम लोगों के नाम हुआ करते थे। और आज विलायत का प्राइम मिनिस्टर आकर कहता है कि मुझे भारत में आकर अच्छा लग रहा है, यानी वो भारत में रिटर्न आ रहा है, तो मुझे लगता है कि ये अपने आप में बहुत बड़े परिवर्तन का प्रतीक भी है। दूसरा, अभी जफर सरेशवाला जी ने बहुत अच्छी बात कही कि ऋषि सुनक जी ने जो कुछ कहा फेथ के बारे में वो बहुत क्लियर और कैटेगोरिकल कहा, और उन्होंने जो जिस चीज की तरफ पॉइंट आउट किया जफर सरेशवाला जी ने, आज इंग्लैंड में स्थिति जानते हैं क्या है? वहां पे सबसे बड़ा रिलीजन है प्रोटेस्टेंट, मगर 35% लोग अब ऐसे हो गए हैं जो लिखते हैं नो रिलीजन, और उसमें ज्यादातर युवा हैं जो किसी धर्म के साथ अपने को जोड़ते ही नहीं, तो वहां पे एक वैक्यूम क्रिएट हो रहा है। और ऋषि सुनक स्वयं युवा हैं, अभी अर्ली फोर्टीज में हैं, तो अगर वो यह बात कह रहे हैं तो मुझे लगता है कि और भी गहरा मायने रखती है। मगर एक दूसरा एंगल भी मेरे दिमाग में आता है। सौरभ जी, आप कल्पना करिए भारत के प्रधानमंत्री ये कह दें कि मुझे गर्व है इस बात के ऊपर कि मैं हिंदू हूं, I am a proud Hindu, तो जानते क्या होगा? मैं तो लाइटर नोट कहना चाहूंगा, वो भोजपुरी का गाना सुना है ना, आरा हिले छपरा हिले बलिया हिले ला। अगर भारत का प्रधानमंत्री ये बयान दे देता तो दिल्ली हिले, लंदन हिले, न्यूयॉर्क हिले ला होने लगता। अब तक पता नहीं क्या क्या सुनामी आ जाती दुनिया में, कैसे बोल दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। ये एक फंडामेंटल अंतर है, इसलिए हमें इस बात को समझना चाहिए। और एक और बात समझनी चाहिए, हम टेक्नोलॉजी में भी उनको देने की स्थिति में। आपको याद हो प्रधानमंत्री जी ने अभी क्या बोला था कि जापान के फॉरेन मिनिस्टर आए और उन्होंने खान मार्केट में देखा कि लोग बार कोड के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं, तो उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ और उन्होंने जाके वहां पे रिपोर्ट किया। हमने वैक्सीनेशन जैसे दिया है, जिस ढंग से डीबीटी किया है, फाइनेंशियल इंक्लूजन किया है, आज दुनिया हमसे उस टेक्नोलॉजी के बेहतरीन प्रयोग के कारण भी उस बात को समझना चाहती। और मैं एक और बात कहना चाहूंगा, आज एक संयोग मानिए कि इस समय जाके जी ट्वेंटी का आयोजन हो रहा है। एक प्रकार से लोग कहते हैं ना कि जैसे भारत ही एक ऐसा देश है जहां एक दिन के लिए ही सही प्रयाग दुनिया का सबसे बड़ा शहर बन जाता है, जिस दिन कुंभ मेले में मौनी अमावस्या का दिन होता है। दुनिया के किसी भी शहर में चार साढ़े चार करोड़ लोग एक साथ नहीं होते एक ही पॉइंट पे। वैसे ही आज दिल्ली भारत की शक्ति का केंद्र बना हुआ है, और यह संयोग भी तब है जब हम पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था, चौथे बड़े स्टॉक एक्सचेंज, कल ही हमने दस करोड़ डीमेट अकाउंट क्रॉस किए हैं, वित्त मंत्री महोदया ने बताया। हम तीसरे बड़े ऑटोमोबाइल के मैन्युफैक्चरर हो गए और हम दूसरे बड़े मोबाइल के मैन्युफैक्चर हो गए हैं और नंबर वन के इंफ्रास्ट्रक्चर करने वाले हो गए हैं और चांद के दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाले पहले देश हो गए। और मैं अंत में एक और बात कहना चाहूंगा, जिन लोगों को सनातन से बड़ी हिकारत थी, अब याद करिए जब मोरारी बापू जी की कथा में आए थे तो क्या कहा था ऋषि सुनक ने कि मैं टेन डाउनिंग स्ट्रीट में अपनी मेज के ऊपर गणेश जी को सदैव रखता हूं, ये मुझे इंस्पिरेशन देते हैं। कम से कम उन लोगों को ये समझना चाहिए। चलिए, जो गणपति बप्पा मोरिया पे माफी मांगते हो तो अलग बात है, जो ये मार्क्स की उस विचारधारा से प्रेरित हैं जो अठारह सौ तिरपन में न्यूयॉर्क हेराल्ड ट्रिब्यून ने उसने आर्टिकल लेके लिखा था कि ये हिंदू चाहे जितने समृद्ध क्यों ना हो, ये नंदी बैल, बंदर हनुमान, हाथी गणेश को पूजने वाले हैं, दे आर और काली को पूजने वाले हैं, दे आर सेमी बारबेरिक, ये मूर्ख हैं। तो मुझे लगता है अब कम से कम जो लोग इन विचारों को कह रहे हैं वो मार्क्स की उन्नीसवीं सदी की विचारधारा में फंसे हुए हैं, जब भारत गुलाम हुआ करता था और एक ऐसे व्यक्ति का विचार जो जिंदगी में कभी भारत नहीं आया, भारत का कोई ग्रंथ नहीं पढ़ा, उसी को अपना सबसे बड़ा उसके वाक्य को वेद वाक्य जनार्दनम की तरह मानने वाले लोग आज भी भारत में पड़े हुए हैं। मगर मुझे लगता है कि यह अमृत काल आया है और अमृत काल में ये सकारात्मक चीजें दिख रही हैं, उससे पहले वो विष निकलना भी आवश्यक है। मेरे विचार से नई पीढ़ी इस बात को समझ रही है और आज सूचना संचार के इस युग में कितना सुखद संयोग है कि दुनिया के इतने बड़े-बड़े देश भारत में आ रहे हैं, और तब जब हमारी ग्रोथ रेट 7.8% है, ऑल G20 कंट्रीज में नंबर 1।
जी।
मेरे विचार से भारत के स्वतंत्रता के इतिहास में कभी ऐसा नहीं रहा कि हमारी ग्रोथ रेट पूरे वर्ल्ड में among the major economies number 1 पे रही हो। तो मैं कह सकता हूं कि भारत ने, मोदी जी ने इसमें एक और भी काम किया, जैसे 60 शहरों में जो काम किया है, भारत विविधता का देश था, हमेशा हमें बचपन से पढ़ाया गया विविधता में एकता, विविधता में एकता, मगर एकता का बिंदु तो कभी बताया नहीं गया। विविधता को विभाजकता तक ले जाने का प्रयास किया गया, यानी डाइवर्सिटी, यूनिटी इन डाइवर्सिटी की बात करके डाइवर्सिटी को डिविसिटिविटी तक ले जाने का प्रयास। और आज इन 60 शहरों में जो कुछ हुआ तो भारत की उस विविधता को भी दिखाया है, और उस विविधता की एकता कहां पे होती है, उस भारत मंडपम में होती है जिसके बाहर नटराज की वह मूर्ति लगी है। और अभी भी मैं सौरभ जी एक बात आपसे कहना चाहूंगा, जानते हैं नटराज की मूर्ति कहां की है? ये ओरिजिनली तंजावुर तमिलनाडु की है। वो तंजावुर जो चोल साम्राज्य की राजधानी थी, और ये चोल राजाओं के द्वारा बनाई गई वह मूर्ति है नटराज, जिसको हम सब तरफ देखते हैं। तमिल प्राइड का प्रतीक ये है। मगर अफसोस की बात यह है, जो प्राइड की बजाय डिवाइड में ज्यादा रुचि लेते हैं, वो लोग भारत में इस अमृत काल में भी कुछ ना कुछ विघ्न उत्पन्न करने के प्रयास में रहते हैं।
जी।
परंतु मुझे मान, मेरा मानना है कि देश की जनता बहुत विवेकशील है, वो नीर क्षीर विवेक करने की क्षमता रखती है। कहां प्राइड है, कहां डिवाइड है, उसे अच्छी तरह समझ में आता है।
ये आपने बहुत बढ़िया से समअप किया प्राइड और डिवाइड। अब यहाँ लोग प्राइड फील कर रहे हैं, अमेरिका, ब्रिटेन, पूरा यूरोपियन यूनियन, सब लोग यहाँ, सबके नेता यहाँ यहाँ पर मौजूद हैं। अब राहुल गांधी जो हैं इस मौके पर वो यूरोप के अंदर मौजूद हैं और वो बता रहे हैं डिवाइड कितना है भारत के अंदर। वो ये बता रहे हैं कैसे भारत जो है वो चीन का अल्टरनेट विजन नहीं दे पा रहा है। वो ये और वो उन लोगों के बीच जाकर ये बातें कह रहे कह रहे हैं कर रहे हैं जो ये अब तक कहते आए हैं कि भारत में हिंदू नेशनलिस्ट मेजॉरिटेरियन गवर्नमेंट आ गई है और इसको हटाना कैसे है, इस पर हम लोगों का सारा जोर है। तो आपको बता दें इस वक्त प्रधानमंत्री बांग्लादेश की प्रधानमंत्री के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की द्विपक्षीय वार्ता जो है वो शुरू चल रही है। शेख हसीना जो प्रधानमंत्री हैं बांग्लादेश की, उनको आप देख रहे हैं तस्वीरों में प्रधानमंत्री के साथ। ये बायलैटरल मीटिंग अब शुरू हो गई। आज तीन बायलैटरल मीटिंग करनी थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को और उनमें से ये दूसरी बैठक है। मॉरिशस के पीएम के साथ प्रधानमंत्री मोदी की बैठक हो चुकी है और अब बांग्लादेश के साथ बायलैटरल मीटिंग जो है वो चल रही है। देवेंद्र, अब इसके बाद आज के दिन केवल जो बाइडेन के साथ जो है तीसरी बैठक है।
जी हाँ बिल्कुल सर, अब आज की बैठक जो बायलैटरल है, तीसरी इंपॉर्टेंट बैठक बाइडेन के साथ, कल फिर चार है और परसों आठ देशों के साथ है, जिसमें से परसों का सबसे महत्वपूर्ण बैठक आप कह सकते हैं कि फ्रेंच राष्ट्रपति के साथ ओवर लंच बायलैटरल टॉक होनी है। पहले लंच करें, पहले बायलैटरल टॉक करेंगे, फिर साथ में लंच करेंगे। कल की अगर बात करें तो यूके के अलावा जापान, इटली और जर्मनी, इन चारों देशों के साथ बायलैटरल मीटिंग है। तो सोचिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस अवसर को भी, जी ट्वेंटी के इस अवसर को जब इतने सारे बड़े नेता आ रहे हैं, वहाँ भी बायलैटरल के लिए कम से कम पंद्रह देशों के साथ बायलैटरल ऑलरेडी फिक्स करा लेना, ये अपने आप में ये बताता है कि उनकी कार्यशैली किस प्रकार की।
जी बिल्कुल, और जिस प्रकार का जी ट्वेंटी का आयोजन भारत में हुआ है ये अपने आप में अभूतपूर्व है और ये कहने की बात नहीं है। जितने लोगों ने भी जी ट्वेंटी के और देशों में होने वाले कार्यक्रम देखे होंगे, समिट देखे होंगे, और जो भारत ने जिस तरीके से इसका आयोजन किया, साठ देश शहरों के अंदर हजारों डेलीगेट्स दुनिया भर से भारत के अंदर आए, वो भी सब मान रहे हैं कि इतना भव्य कार्यक्रम इससे पहले कभी कुछ नहीं हुआ। और सुधांशु जी, हमने तो अपने कार्यक्रम को नाम ही दिया इस प्रोग्राम को विश्व गुरु। इस वक्त दुनिया की सब दुनिया की लाइमलाइट इस इस वक्त दिल्ली बना हुआ है, केंद्र बना हुआ है। दुनिया के सारे ताकतवर मुल्क, चाहे यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल में जितने पांचों परमानेंट सदस्य हैं वो उनके नेता की बात कर लें, दुनिया भर के सारे ताकतवर मुल्क 80-85 परसेंट जीडीपी दुनिया की जो लीडर कंट्रोल करते हैं वो इस वक्त भारत के अंदर मौजूद हैं। तब भी कुछ लोग पूछ रहे थे भाई क्या बड़ा होने वाला है जी ट्वेंटी में।
देखिए, महत्वपूर्ण बात यह है कि इन देशों का भारत के साथ संबंध कैसा है। अगर आप देखें तो इस जी ट्वेंटी में सिर्फ भारत ही एकमात्र देश है जिसकी स्थिति यह है कि वो रूस और यूक्रेन युद्ध में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी दोनों से समान रूप से बात कर सकते हैं, पुतिन से भी, जेलेंस्की से भी। बाकी जो दुनिया के बड़े-बड़े देश हैं, अगर बिडेन बात करेंगे तो जेलेंस्की उनकी बात सुनेंगे, पुतिन बात ही नहीं सुनेंगे। अगर शी जिनपिंग बात करेंगे तो पुतिन सुनेंगे, जेलेंस्की नहीं सुनेंगे। सिर्फ मोदी जी की बात दोनों सुनेंगे। तो यह अपने आप में बड़ा अभूतपूर्व है। और याद करिए पुतिन के साथ वो इंटरव्यू जिसमें उन्होंने पुतिन के सामने बैठ के इंटरव्यू देते हुए रूस और यूक्रेन दोनों की सरकारों को धन्यवाद ज्ञापन कर दिया हमारे बच्चों को ले जाने के लिए। ये क्षमता उन्होंने दिखाई। और आज अगर आप देखें इसी जी ट्वेंटी में सिर्फ दुनिया के हम इकलौते देश हैं जिसके लिए रशिया ये कहता है कि India is our traditional ally और वो हमें S four hundred missile defence system देता है, और अमेरिका कहता है कि India is our strategical ally और वो हमें प्रीडेटर ड्रोन देता है जो नाटो के बाहर उसने किसी कंट्री को नहीं दिए थे। तो अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारी स्थिति क्या हो, क्या बनी हुई है और किस कूटनीतिक दक्षता के साथ हम किस क्षमता के साथ आके खड़े हैं, यह दिखाई पड़ता है। और मैं दूसरी बात कहना चाहता हूं, अगर अभी विश्व गुरु की बात कही तो कल प्रधानमंत्री जी इंडोनेशिया से लौट के आए। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में कार्यक्रम चल रहा था। आप मैं दर्शकों के लिए बता देना चाहता हूं, जकार्ता का वास्तविक मूल नाम जानते क्या था? जयकर्ता।
और उस समय इंडोनेशिया में दो बड़े प्रोविंसेस हुआ करते थे, एक का नाम होता था जयकर्ता, एक का नाम होता था योगकर्ता। आज भी जाके देख लीजिए इंडोनेशिया के नक्शे में जकार्ता के बगल का जो एडजॉइनिंग प्रोविंस है उसका नाम आज भी योगकर्ता ही है यथावत। और इसलिए, और इंडोनेशिया शब्द का भी अर्थ होता था नीजिया, ग्रीक में द्वीप को कहते हैं, इंडो मतलब भारतीय, यानी उसे एक भारतीय द्वीप की तरह माना जाता था। और योगकर्ता और जय, जयकर्ता दो प्रमुख होते थे। मैंने सिर्फ एक छोटी सी बात कही कि इन बातों में भारत दुनिया को प्रेरणा देने में और एक सकारात्मक भूमिका निभाने की स्थिति में। मैं किसी भी देश से तुलना नहीं, मतलब नाम नहीं लेना चाहता, कुछ देश उभर रहे हैं दुनिया में, ऐसा प्रतीत होता वो डोमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं, हम उभर रहे हैं तो हम मोटिवेट करने की कोशिश कर रहे हैं। और एक और मैं उदाहरण देना चाहता हूं, अभी बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना जी के साथ द्विपक्षीय वार्ता का आप लोग, अ, विजुअल दिखा रहे हैं, तो इससे एक और चीज याद आती है। भाई एक पड़ोसी हमारा बगल का है पाकिस्तान, और एक बांग्लादेश। बांग्लादेश को जी ट्वेंटी में स्पेशल इनवाइटी के रूप में बुलाने की स्थिति तो बनी, यानी कहां ये पिंड छुड़ाकर पाकिस्तान से आज बांग्लादेश पाकिस्तान से तो कहीं बेहतर स्थिति में पहुंच गया। आप सोचिए, ये इस बात को दर्शाता है कि कट्टरपंथ और, अ, इरेशनल थिंकिंग आपके देश को कहां ले जा सकती है। मैं ये नहीं कहता कि बांग्लादेश में सब कुछ बहुत अच्छा, मगर कम से कम पाकिस्तान के मुकाबले कुछ कम था। और दूसरा, विनम्रता से हमारे यहाँ अंदरूनी राजनीति करने वाले लोगों के लिए मैं पूछना चाहता हूं, अ, शेख हसीना जी तो मुस्लिम कंट्री की प्रधानमंत्री हैं, तो मुझे हिजाब में तो नहीं दिख रही हैं इस विजुअल में, न बुरके में दिख रही हैं। जो यहाँ पे छाती ठोकने लगते थे कि हमारा लीगल राइट है और हमें दबाया जा रहा है, हमें ये किया जा रहा है, मैं दिखाना चाहता हूं भाई, ये आपके लिए कहीं पर भी कोई धार्मिक स्वतंत्रता का विषय नहीं, ये शुद्ध राजनीति का विषय था। इसीलिए आप देख लीजिए जो मुस्लिम देश है उसकी प्रधानमंत्री जिस रूप में दिख रही, नहीं नहीं, नहीं, हम उससे ज्यादा बनना चाहते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूं कि हमारे भारत के नेताओं को देखना चाहिए कि दुनिया में भारत कहां पहुंच रहा है, और आंखें खोलिए, आंखें खोलिए और देखिए कि दुनिया का नजारा कितना भारी बदला हुआ है और कितना बड़ा बदलाव हमें विश्व में इस समय नजर आ रहा है।
जफर साहब हैं हमारे साथ। अभी दुनिया के बहुत सारे मुल्कों का दौरा इन्होंने किया, खास करके मुस्लिम वर्ल्ड में कई देशों में ये गए थे और वहां इनसे खूब सवाल हुए होंगे जफर साहब से भी, भारत में कैसे मुसलमान परेशान किए जा रहे हैं, शायद बुर्का पहनने में दिक्कत होती है लोगों को यहाँ पे।
देखिए वो क्या होता है, आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है, व्हाट्सअप, तो वो कोई हमारे यतिन आनंद साहब हैं या वो धर्म संसद में कुछ बोलते हैं तो वो वीडियो चलती है। तो ये सवाल मुझे लोगों ने पूछे वहाँ पर, तो मैंने कहा कि यार देखो ये ना, ये ना वो वहाँ बेचारे जो लोग हैं दुनिया में, अब अरेबिक सबटाइटल भी चलते हैं, तो उनको लगता है कि हिंदुस्तान में तो मुसलमान बिछड़ा हुआ है बिल्कुल, हिंदुस्तान में मुसलमान तो बाहर निकल नहीं सकता, वो घर से सफ़र नहीं कर सकता। तो मैंने कहा यार आप मुझे एक बात बताओ, कि 20 करोड़ मुसलमान हिंदुस्तान में अगर उनके साथ ये होता तो वो तो जी ही नहीं सकते। और मैं एक उदाहरण देता था हमेशा कि इस मुल्क में बल्कि तबलीग जमात का जो काम जितना हिंदुस्तान में होता है दुनिया के किसी मुल्क में नहीं होता, इवन पाकिस्तान में नहीं होता। तो मैंने कहा लोगों से कि मैं आपसे जब बात कर रहा हूं अभी इस वक्त कम से कम 15 से 20 हज़ार तबलीगी किसी न किसी शहर के अंदर बस में, ट्रेन में, प्लेटफॉर्म पर, बस अड्डे पर कहीं ना कहीं होंगे। और वो एक टिपिकल होते हैं, कुर्ता पजामा टोपी एक जमात की शक्ल होती है, नमाजें साथ में पढ़ते हैं। तो अगर ये जो आप बता रहे हो अगर ये ऐसा होता है मुसलमान के ख़िलाफ़ अटैक होता है तो सबसे पहले तो उनका होना चाहिए, रोज़ दो चार किस्से तो आने ही चाहिए। तो मैंने कहा अभी मैं दो कुछ दिन पहले तबलीग का मरकज़ है दिल्ली निज़ामुद्दीन में, वहाँ जाके मैंने पूछा कि भाई आपकी जमातों के साथ कुछ होता है इस तरह से, तो कहा नहीं अभी दो तीन साल से तो कोई किस्सा आया नहीं। एक फरीदाबाद में दो तीन साल पहले एक बच्चे के साथ हुआ था बस, उसके अलावा हमारी जमातें चल रही हैं। तो मैंने कहा कि भाई अगर ये हो, और मैंने कहा मैं एक कारोबारी जगह से आता हूँ, मेरा खुद का कारोबार है, मेरे सप्लायर जो हैं पीछे, इसलिए कि मैं हमारी फैक्ट्री हम लोग मैन्युफैक्चर करते हैं इंडस्ट्रियल वाल्व्स, मेरे सप्लायर जो हैं 95% हिंदू हैं जिनसे मेरा माल आता है, रॉ मटेरियल। आगे मेरे यहाँ जो काम करने वाले हैं ज़्यादातर जो मिस्त्री हैं वो हमारे यहाँ गुजरात में एक पंचाल कौम है जो बॉर्न आर्टिजन होती है, गुजराती हिंदू होते हैं। तो मैंने कहा मेरे यहाँ ज़्यादातर मशीन को चलाने वाले वो हैं पंचाल, तो वो क्यों आएंगे मेरे यहाँ। आगे मेरा जो माल जाता है वो 99% हिंदू खरीदने वाले हैं, तो आता भी है हिंदू से, बीच में भी हिंदू है, आगे भी, और ऐसे कम से कम एक हज़ार से ज़्यादा बिजनेस हाउसेस तो अहमदाबाद में है। तो मुसलमान, मैंने कहा आप बनारस चले जाइए, वो एक जो बनता है जो जो कपड़ा और वो जो, तो कम से कम वो दो तीन हाथ चलते हैं, दो एक हिंदू के होते हैं, आगे दो मुसलमान के होते हैं। तो फिर अगर ऐसा जो आप बता रहे हो अगर ऐसा होता तो फिर इस मुल्क के अंदर मुसलमान तो जी ही नहीं सकता। वो इसलिए जी रहा है और इसलिए पनप रहा है क्योंकि ऐसा नहीं है। हाँ ये किस्से होते हैं जो लोगों ने पूछा, तो मैंने कहा भाई हिंदुस्तान पाकिस्तान से पांच गुना बड़ा है, 140 करोड़ की आबादी है, और पूरे सात आठ नौ साल में
हम्म बिल्कुल। वो आपने बताया ना कि भाई जिन लोगों को हम यहीं भाव नहीं देते उनका वीडियो बनाकर नीचे सबटाइटल अरेबिक में लगा करके वो वो पहुंचाया जाता है, वो चलता है वो।
वो मैंने कहा वो मैंने कहा कि ये वो लोग हैं कि जिनको हिंदू भी नहीं जानते।
अब ये तो आपने अपना real experience, real life experience भी शेयर किया और बताया कि बाहर लोगों में किस किस्म की गफलत है या मिसअंडरस्टैंडिंग है भारत को लेकर के। सुधांशु जी कुछ कहना चाह रहे हैं, बस इसमें इतना जोड़ दूं सुधांशु जी, ये राहुल गांधी ने ब्रसेल्स में ये कहा है कल और आज में ही कि भाई हिंदुस्तान के अंदर हिंसा बढ़ रही है, जिसके शिकार माइनॉरिटीज हैं, जिसके शिकार दलित हैं, बैकवर्ड क्लास हैं, ट्राइबल हैं।
देखिए, राहुल गांधी जी की बात का जवाब मैं उसी बात से लेकर देता हूं जो जफर सलेशवाला जी ने अभी तबलीगी जमात का उल्लेख किया। मैं रिमाइंड करना चाहता हूं कि एक बहुत बड़े पत्रकार हुए मार्क टेली, जो बीबीसी के दक्षिण एशिया के संवाददाता थे, वो तीन दशक तक दिल्ली में रहे। उन्होंने 2019 में लिखा है कि Muslims in India are the luckiest, और उसका उन्होंने कारण ये लिखा कि उन्होंने कहा कि मैं तीन दशक तक दिल्ली के निजामुद्दीन एरिया में रहा, जहां सड़क के एक तरफ निजाम हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह और दूसरी तरफ उसी सड़क के दूसरी तरफ तबलीगी जमात का ऑफिस था, हेड ऑफिस, और दोनों की सोच में भारी अंतर था। ये मार्क टेली के वर्ड हैं कि अगर दुनिया में कोई दूसरा मुस्लिम देश होता तो ये तीस साल तक एक साथ नहीं रह सकते थे, किसी एक ने दूसरे को खत्म जरूर कर दिया होता। पर भारत के मुस्लिम इसलिए भाग्यशाली हैं क्योंकि वो अपने मजहब में जैसे चाहें वैसे इबादत करने के लिए स्वतंत्र हैं। अब आप सोचिए, ये इस बात का प्रमाण है। और इसीलिए आप देख लीजिए, एक जो हमारा हिस्सा था पहले पाकिस्तान अलग चला गया, अब वहां क्या है, वो शियाओं की मस्जिद में धमाके हो रहे हैं, तो अहमदियों के साथ ये किया जा रहा है, तो मुहाजिरों के साथ किया जा रहा है। तो जो कहा है मार्क टेली ने तो वो बिल्कुल सही बोला है। अब राहुल गांधी को यह बात नहीं समझ में आती है तो मुझे लगता है कि वो तो एक एजेंडा के तहत गए, सारी दुनिया भारत की तरफ आ रही है तो वो हमेशा विपरीत डायरेक्शन में जाने का प्रयास करते हैं। इसलिए मैं एक और फैक्ट भी सामने रखना चाहता हूं। जफर सरेशवाला साहब गुजरात से आते हैं। भारत में जो मुस्लिम समाज ज़कात देता है, मैं दर्शकों के लिए भी बता दूं, ज्यादातर लोगों को पता होगा फिर भी नहीं, ज़कात वो होता है जो धार्मिक संस्थाओं मस्जिदों को दान दिया जाता है। सबसे ज्यादा ज़कात गुजरात से आता है, जहां के बारे में सबसे ज्यादा हल्ला मचाया जाता था। मुस्लिमों की आर्थिक स्थिति सबसे अच्छी है। और मैं एक बात और कहना चाहता हूं, सारे मुस्लिम बुद्धिजीवियों से, सारे मुस्लिम सामान्य लोगों से, जरा गौर से देखिए दुनिया में हो क्या रहा है। इस समय हम इंटरनेशनल लेवल पे हैं। अरे सौ साल पहले जो गलती किए थे वही गलती आज कर रहे हैं। सौ साल पहले भारत में कांग्रेस ने टर्की के खलीफा को फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद ब्रिटेन ने हटा दिया था, तो खलीफत को रेस्टोर करने के लिए आंदोलन में शिरकत कर दी थी, और टर्की की जनता ने खलीफा को किनारे करके मुस्तफा कमाल पाशा के नेतृत्व में सरकार बना ली। मतलब आप तो बीच के कौए हो गए, मतलब जहां पर कुछ लेना देना नहीं था, मैं खामखा बीच में कूद पड़ा और वहां की जनता ने कहा जी आपसे कोई मतलब नहीं। आज क्या हो रहा है? आज बताइए, सऊदी अरब और इजराइल में बातचीत चल रही है मान्यता मिलने की। यूनाइटेड अरब अमीरात, यूएई और इजराइल के राजनीतिक संबंध बन गए, और यहां बड़े बड़े मौलाना भाषण देते रहते हैं, हम इजराइल को ये कर देंगे, फलाना कर देंगे। आज सऊदी अरब जो इस्लामिक वर्ल्ड का लीडर है, वहां के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान और इनके बीच में वार्ता चल रही है। मेरे समझ में नहीं आता, सौ साल पहले भी गलती किए थे, आज तो देख लो हर लोग अपने बेहतर भविष्य के लिए समझदारी से चल रहे हैं। सिर्फ भारत में राहुल गांधी और कुछ कट्टरपंथी ऐसे लोग हैं जिन्हें वो समझदारी समझ में ही नहीं आती है, ना समझ हैं या समझ के नहीं समझना चाहते। ये अपने आप में एक बहुत अनोखी सी बात है। अब मैं यहां पर यह भी कहना चाहता हूं कि जो बदलाव आ रहा है इंटरनेशनल लेवल पे, इसमें मैं एक बात बताना चाहता हूं। मैंने पाकिस्तान के यूट्यूब पर एक पाकिस्तान के हसन निसार है, उनका मैंने बड़ा बढ़िया वीडियो देखा।
जी
उन्होंने कहा जी अमृतसर से लाहौर इंपोर्ट नहीं करेंगे क्योंकि हिंदू व्यापारी को फायदा होगा, हमें यह समझाया जाता है। अब उन्होंने कहा यह कौन सी समझदारी है कि अमृतसर से सामान बंबई जाएगा, बंबई से दुबई जाएगा, दुबई से कराची आएगा और कराची से लाहौर आएगा। कह रहे साहब जो हिंदू व्यापारी को दो पैसा कमाना था वो तो उसने कमा लिया, तुमने चार पैसे उसके ऊपर एक्स्ट्रा दिए, ये कौन सी समझदारी है? इसलिए मैं कहना चाहता हूं बगल वाले छोड़िए, हमारे देश के अंदर लोग समझने को तैयार नहीं है। अगर देश में सब कुछ बेहतर नजर आ रहा हो तो राहुल गांधी जी जैसे लोग बाहर जाके, जिसे कहते हैं पी ना पाए तो ढरका जरूर दें, या हिंदी में एक कहावत, एक शब्द होता विघ्न संतोषी, यानी कितना भी सुंदर आयोजन हो रहा हो उसमें कुछ लोग विघ्न देखने के ही इच्छुक होते हैं। कितनी भी अच्छी शादी हो रही हो, कुछ फूफा या कुछ मामा ऐसे होते हैं जो मुंह फुला कर ही बैठे होते हैं और उन्हें शिकायत ही करनी होती है कि रायते में नमक ज्यादा था या खीर में शक्कर कम थी। तो मुझे लगता है राहुल गांधी जी उसी नजरिए से देखने का प्रयास कर रहे हैं और उन सब बातों का जो टेक्निकल आंसर है सौरभ जी हम लोग हमेशा देते रहे हैं, आगे भी देते रहेंगे।
बिल्कुल।
आज G20 के इस विषय के ऊपर केवल मैंने ये सैद्धांतिक बात कहने का प्रयास किया।
अभी देखें जो तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं, ये ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री जो है एल्बनीजी, वो पहुंचे हैं, उनका जहाज है इस वक्त आपको दिखाई दे रहा है और चंद मिनटों के अंदर अब से आप मानिए तय कि आपको अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन वो भी नजर आएंगे। थोड़ी देर में उनका जहाज भी यहाँ पर लैंड होता हुआ आपको दिखाई देगा। बहुत सारी यहाँ पर बातें हुई, उदाहरणों के साथ बातें हुई, ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य दिए गए।
वैसे सौरभ जी,
अब ये जो थीम इस बार G20 की दी गई, हमने पहले भी जिक्र किया, वसुधैव कुटुंबकम।
वैसे एक लाइन और कह दूं सौरभ जी।
उसके अलावा जो मोटो है वो दिया, वो क्या दिया गया है? One earth one family one future. ये एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। अब ये कुछ सिविलाइजेशनल वैल्यूज होती हैं ओम जी, ये ऐसा नहीं है कि आप किसी और मुल्क, कोई और दुनिया का देश जो है ये मोटो दे नहीं सकता, ये भारत ही दे सकता है।
बिल्कुल ये ये सही में केवल भारत ही ये कर सकता है, भारत ये करने का साहस कर सकता है। देखिए, जब इतने सारे डिविजिव पॉलिटिक्स हो, और ये हजारों वर्षों की हमारी परंपरा है कि हमने दुनिया में ये उद्घोष किया, अयम महोपनिषद का ये श्लोक है जिसका ये ये हिस्सा लिया गया है, अयम निजः परो वेति गणना लघुचेतसाम उदार चरिता नान्तु वसुधैव कुटुंबकम। भारत उसी उदार चरित्र का, उसी उदार चरित्र को दिखाने वाला, दर्शाने वाला देश शुरू से रहा है। भारत ही है जिसने बढ़ के ये कहा कृण्वंतो विश्वमार्यम। उसने किसी एक क्षेत्र की बात नहीं की, किसी एक समुदाय की बात नहीं की, किसी एक वर्ग की बात नहीं की। उसने कहा ये पूरी दुनिया हमारा परिवार है और पूरी दुनिया को हम कृण्वंतो विश्वमारम, हम श्रेष्ठ के रूप में देखना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं। अभी बहुत अच्छा मैं सुधांशु, आदरणीय सुधांशु जी की एक आध बातों को और आगे बढ़ाऊं। उन्होंने इंडोनेशिया का जिक्र किया, पूरा south and south East Asia Saurabh ji, वो हमारा जो जिस तरह का कल्चरल एक्सपेंशन है, हम तलवार लेके कभी नहीं निकले, भारत ने तलवार के बल पर दुनिया के किसी देश को जीता हो, ये हमारे इतिहास का हिस्सा नहीं है। लेकिन आप देखेंगे कि इंडोनेशिया में आज भी वो इस्लामिक देश हो चुका है, लेकिन वहां रामलीला आज भी हर साल बहुत बड़े पैमाने पे, शायद उतने बड़े पैमाने पे भारत में रामलीलाएं ना होती हों जिस तरह की रामलीला होती है। मैं जब आदरणीय सुधांशु जी बात कर रहे थे तो मुझे सुकर्णो जो वहाँ के प्रेसिडेंट थे उनका एक इंटरव्यू याद आ रहा था।
जी।
उस इंटरव्यू को मैं पढ़ रहा था कि सुकर्णो के पिता चाहते थे कि किसी भारतीय चरित्र के नाम पर उनका नाम रखा जाए, इसलिए उन्होंने कर्ण को चुना। लेकिन कर्ण की एक गलती के कारण उन्होंने उसके आगे सु लगा के कि अच्छा वाला कर्ण, अच्छा कर्ण, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है भारत की संस्कृति का, भारत का जो सांस्कृतिक प्रसार है उसका। और उसी को आज हम इस जी ट्वेंटी के माध्यम से फिर से एक बार दुनिया के समक्ष जीने का प्रयास कर रहे हैं, उस लीडरशिप की ओर जा रहे हैं।
जी।
दूसरे जो ये जो ये आ, बहुत सतही रंग उभार दिए जाते हैं, कोई जाके विदेश में बैठ के आज के इस इस दिन पे जब पूरी दुनिया में एक अलग स्थिति में हम दिखाई दे रहे हैं, वो ये बात करता है कि साहब मुस्लिमों के साथ ऐसा हो रहा है, ट्राइबल्स के साथ ऐसा हो रहा है, ये बड़ी अजीब सी बात है। वास्तव में देखिए, बहुत रणनीतिबद्ध तरीके से पिछले कुछ दशकों में और उसके पहले ब्रिटिश शासन में हमें गलत चीजें, बेसिकली जिन चीजों को पैर के बल खड़ा होना चाहिए था उसको सर के बल खड़ा करके हमें दिखाया गया, हमें यह सुनाया गया, जिसकी बात अभी सुधांशु जी भी कर रहे थे, डाइवर्सिटी इन यूनिटी।
जी।
वास्तव में ये उल्टी बात है। हम लोग यूनिटी इन डाइवर्सिटी वाले लोग हैं। इसी को बस जिस चीज को सर के बल खड़ा किया कर दिया गया उसको पैर के बल खड़ा कर देना है।
ठीक।
हम लोग
मैं बस इतना बता दूं मुझे इस वक्त जो विजुअल में दिखाई दे रहा है तस्वीर में, मैंने बताया आपको ये ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं, ये वही आ, वही प्रधानमंत्री हैं एंथनी अल्बनीजी, जिन्होंने कहा था प्रधानमंत्री के लिए कि ही Mister Modi is the boss. और वो जो कार्यक्रम हुआ था, जगह मुझे याद करा देंगे देवेंद्र, जो ऑस्ट्रेलिया के अंदर जिस शहर में कार्यक्रम हुआ था, सिडनी में, वैसे कार्यक्रम विश्व में आपको बड़े कम उसके उदाहरण मिलेंगे जहां पर केवल सत्ता पक्ष से जुड़े हुए लोग मौजूद नहीं थे, ऑस्ट्रेलिया की पूरी पॉलिटिकल जमात वो स्टेडियम के अंदर मौजूद थी जहां पर फेलिसिटेट किया जा रहा था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को।
सिडनी में।
और ऑस्ट्रेलिया का आ, क्या वेट है, पॉलिटिकल वेट है दुनिया भर में, ग्लोबल पॉलिटिक्स में, वो बताने की जरूरत नहीं है देवेंद्र।
और बिल्कुल सर, अब तकरीबन पच्चीस हज़ार इंडियन कम्युनिटी के भी लोग थे और वहाँ पर किसी देश के प्रधानमंत्री का भारतीय प्रधानमंत्री को ये कहना, पब्लिकली कहना कि मोदी इज़ द बॉस, वो अपने आप में ये बताता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत की भूमिका को किस लेवल पर वो लेके गए हैं और कितना ज़्यादा पोटेंशियल आगे वो लोग अभी देख रहे हैं। सौरभ, जैसा कि आपने बताया कि one earth one family one future की बात जो उन्होंने कही है, सिर्फ कहा नहीं है, उसको एक्शन में भी आप देखें तो कोविड पेंडेमिक के दरमियान न सिर्फ यूरोप की मदद की, न सिर्फ अफ्रीका की मदद की, बल्कि चाइना की भी मदद की। जिस चाइना के ऊपर कोविड को लेकर इतने सारे आरोप लगे, उन्हें भी ज़रूरत पड़ी और भारत ने वो मदद की। दूसरी तरफ आप देखें तो जो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर भारत ने खड़ा किया है, न सिर्फ यूरोप के लिए वो प्रधानमंत्री मोदी ऑफर करते हैं, बल्कि जो अफ्रीका के गरीब देश हैं उनको भी ऑफर करते हैं।
बिल्कुल।
तीसरी चीज़ देखें कि सोलर अलायंसेस जैसी चीज़ें, तो ये सब दिखाता है कि दुनिया की समस्याओं को लेकर भारत किस प्रकार से सॉल्यूशन की दिशा में आगे जा रहा है और उस लिहाज से भारत की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है।
प्रधानमंत्री ने एक डॉक्यूमेंट अभी आज दिन में शेयर किया था सुधांशु जी, जिसमें जो डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी मदद से क्या रेवोल्यूशन, क्रांतिकारी बदलाव भारत के अंदर आए हैं, चाहे वो जैम ट्रिनिटी की बात हो, जनधन जनधन खाते खोलने से क्या प्रभाव पड़ा है और खासकर महिलाओं का फाइनेंशियल इंक्लूजन किस किस्म से हुआ है, उसका जिक्र उसके अंदर किया गया है। और यह कहा गया कि भाई ये पिछले ये सात छह सात वर्षों के अंदर भारत ने वो अर्जित किया जो अन्यथा करने में कम से कम पचास साल लग जाते, पांच दशक जिस काम को करने में लगते।
जी बिल्कुल, देखिए टेक्नोलॉजी के माध्यम से हर व्यक्ति के हाथ में जो शक्ति पहुंची है, जैसे जैम था, जनधन, आधार, मोबाइल, अगर आप देखें जैसे आ, लोग मोदी जी की उस दूरदृष्टि को समझ नहीं पाए। जब 15 अगस्त 2014 को अपने पहले स्वतंत्रता दिवस के संबोधन में उन्होंने जनधन अकाउंट की बात कही तो उन्होंने कहा लोगों ने तो कहा ये अकाउंट क्यों खोल रहे हैं, अकाउंट में पैसा कहाँ से आएगा, इतने खुल नहीं पाएंगे। आज अभी 50 करोड़ जनधन अकाउंट खुल गए। अब आप देखिए उसके बाद मोदी जी के माइंड में बिल्कुल पिक्चर क्लियर थी, पहले जनधन अकाउंट खुलेंगे, फिर डीबीटी आएगा, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, उसके बाद मुद्रा योजना जैसी योजनाएं आएंगी। क्योंकि अगर सरकार पैसा देती थी तो पहले कोई भी पैसा दे दे सरकार तो वो एक रुपए का पंद्रह पैसे पहुंचता था, अब वो सीधा पैसा उसमें पहुंचने लगा। फिर किसान सम्मान निधि आएगी, वो भी उसमें सीधे पहुंचने लगा। फिर उज्ज्वला की सब्सिडी आएगी, वो भी उसमें सीधे पहुंचने लगा। तो इस प्रकार से वो सारी की सारी चीजें, यदि किसी को स्टार्टअप में लोन लेना था, छोटे लोगों के पास ढंग से अकाउंट ही नहीं होता था, तो वो पैसा सीधे पहुंच रहा था, टारगेट सेगमेंट के पास पहुंच रहा था और बिना किसी बिचौलिए के तत्काल और त्वरित रूप से पहुंच रहा था। इसलिए हम ये कहना चाहते हैं टेक्नोलॉजी का किस प्रकार से यूज किया। और ये जो सरकारी विभागों में छोटे काम होते थे, जैसे कागज, पेंसिल और ये बनाना, ये सारी की सारी चीजें ये जैम के थ्रू जिस प्रकार से ली गई हैं, इसमें प्रधानमंत्री ने बताया था आज सत्तर प्रतिशत के आसपास ये छोटे लोग हैं, ये कोई बड़े सप्लायर नहीं दे रहे हैं। उन सब लोगों ने जिन्होंने गवर्नमेंट पोर्टल पे जाके अप्लाई किया, अपना एक छोटा कुटीर उद्योग ऐसा चला रहे हैं और उसके बाद वो उनको दे रहे हैं। तो ये एक प्रकार की, एक अलग प्रकार की क्रांति नीचे स्तर पे हो रही है लोगों को स्वावलंबी बनाने की। हम 140 करोड़ से ऊपर के देश हो गए हैं, अभी 150 करोड़ के देश हो जाएंगे, ये सब नौकरियां करते रहेंगे क्या? ये भी विचार करने की बात है। अगर सब नौकरी करेंगे तो नौकरी देगा कौन? तो इसलिए अध्यवसाय और व्यवसाय भी था वो एक विचार। जैसे हम लोग जब पढ़ते थे यूनिवर्सिटी में और पास आउट हुए तो याद करिए तब प्राइवेटाइजेशन का दौर शुरू हुआ था, तो हमारे जमाने में नौकरी का मतलब सरकारी नौकरी, प्राइवेट नौकरी को कोई कहे अरे प्राइवेट की नौकरी क्या है, तो लाला की नौकरी है बेकार। मगर अब आप देखिए कितना बड़ा चेंज आया, दस में से नौ लोग प्राइवेट में काम कर रहे हैं, एक से एक शानदार काम कर रहे हैं और बढ़ते बढ़ते वहां तक पहुंचे कि आज गूगल का सीईओ, माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ, पेप्सी की सीईओ, वर्ल्ड बैंक का सीईओ हमारा हो गया।
वैसे ही जो मोदी जी ने शुरुआत की है कि अब हमारे छोटे एंटरप्रेन्योर्स, मीडियम एंटरप्रेन्योर्स बनेंगे, इतने यूनिकॉर्न्स बने हैं, इतने स्टार्टअप बने, आप देखेंगे 10 से 20 साल में अरे हम नौकरी देने वाले होंगे, भारत में ही नहीं वहां भी नहीं। ये अंग्रेजों की बनानी हुई मानसिकता थी कि सिर्फ नौकरी ही करना है और कुछ नहीं। और ये वाले लोग वही बताते रहते हैं कि भाई तू तुझे सिर्फ लोन देंगे और लोन पाकर तू शांत रहे। हमारे मोदी ने कहा लोन नहीं, आपको व्यवसाय का एक अवसर देंगे जहां से आप एक नए विकास का रास्ता बुन सकें, अपने लिए भी अपने परिवार के लिए भी। कुछ हजार रुपए किसी को दे दीजिए, 2-4 महीने में खत्म हो जाएंगे और खत्म। परंतु यदि आप कुछ उसको पैसा दीजिए, वो व्यवसाय में आगे बढ़े, तब एक अलग प्रकार की परिस्थिति का निर्माण होता है। हाँ, एक बात और कह दूं, जैसे कहा वन अर्थ वन फैमिली, वसुधैव कुटुंबकम, यह विचार सिर्फ और सिर्फ भारत ही दे सकता, दुनिया किसी संस्कृति में विश्व परिवार है यह है ही नहीं। और इसे मूर्त रूप में कैसे दिखाया? जब योग दिवस का प्रस्ताव मोदी जी लाए, 170 से अधिक देश उसके समर्थक नहीं बने, द्वितीय प्रस्तावक बने, जिनमें 40 से अधिक मुस्लिम देश थे। आज बताइए, अभी पिछले योग दिवस पर यूएन हेडक्वार्टर में 135 देशों के प्रतिनिधियों के साथ उन्होंने जिस समय योग किया, तो अगर 170 से अधिक देशों में जितने भी लोग अपने घर के अंदर अपने परिवार के साथ बैठकर योग करते होंगे, तो ये भारत का सॉफ्ट एंड सॉफ्ट इन्फ्लुएंस।